नमस्कार, हिंदी कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्यारे बच्चों, आज मैं आपके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आई हूँ। आपकी सेट वन की परीक्षा से संबंधित कक्षा नौवीं से लेकर बारहवीं तक। आज 6 जून 2022 को S C E R T Gurugram की तरफ से एक पत्र प्रकाशित किया गया है, जिसमें सेट वन की आपकी संपूर्ण जानकारी दी गई है। कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की सेट वन की परीक्षा की संपूर्ण जानकारी। लेकिन इस वीडियो के अंत तक आप बने रहिए, अंत में आपको एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी जाएगी, तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। आपको परीक्षा से संबंधित सभी जानकारियाँ देते हैं। आपकी परीक्षा होगी सेट वन की परीक्षा ऑफलाइन मोड में। में आपकी ये परीक्षा कुल 20 अंकों की होगी और 60 मिनट, मतलब इस परीक्षा के लिए आपको कुल एक घंटे का समय दिया जाएगा। यहाँ पर आपकी परीक्षा से संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी गई हैं। पहले एमसीक्यूज़ है, जो कि पाँच प्रश्न दिए जाएंगे। एक अंक का एक प्रश्न है और कुल पाँच अंक के बहुविकल्पी प्रश्न हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप मतलब बहुत छोटे-छोटे प्रश्न, इनकी संख्या भी कुल पाँच होगी और एक अंक का एक प्रश्न होगा, जिनका उत्तर आपको एक शब्द या एक अंक में देना है। ये भी पाँच अंक के होंगे। वेरी शॉर्ट आंसर, बहुत छोटे लघु उत्तरात्मक प्रश्न है। दो प्रश्न आएंगे आपके और प्रत्येक प्रश्न दो अंक का होगा, यानी कि दो प्रश्न दो अंक के, तो कुल हुए चार अंक के प्रश्न हो गए। दो प्रश्न आएंगे शॉर्ट आंसर में, जो कि तीन तीन अंक के होंगे, तो कुल हुए दो प्रश्न छः अंक के। तो यहाँ पर पांच बहुविकल्पी प्रश्न, पांच अंक के ऑब्जेक्टिव प्रश्न, दो प्रश्न दो अंक के वेरी शॉर्ट आंसर और शॉर्ट आंसर के दो प्रश्न तीन अंक के, तो कुल बीस अंक की आपकी ये ऑफलाइन परीक्षा होगी। कुछ महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ पर दिए गए हैं कि यह परीक्षा आपकी इंग्लिश हिंदी दोनों मोड पर होगी और इसमें अप्रैल माह से लेकर जुलाई माह तक का पाठ्यक्रम दिया जाएगा, जो कि हरियाणा बोर्ड की वेबसाइट पर दिया गया है। पाठ्यक्रम के लिए अगली वीडियो का आप इंतज़ार करते रहिए। अगली वीडियो में पाठ्यक्रम पर चर्चा की जाएगी। अब उस महत्वपूर्ण बात पर हम चर्चा करते हैं जिसे मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया था। यहाँ पर आप एक और दूसरा पत्र देखिए, जो कि विद्यालय शिक्षा निदेशालय की तरफ से आया है। दिनांक पाँच का पत्र है।
सेट की परीक्षा हेतु, लेकिन इसमें मॉडल संस्कृति विद्यालय को शामिल नहीं किया गया है। अब इस पत्र में क्या कहा गया है कि जो विद्यार्थी दसवीं कक्षा के वार्षिक परिणाम के बाद ग्यारहवीं कक्षा में प्रवेश लेते हैं तो कक्षाएँ सुचारू रूप से हमारी जुलाई माह के आरंभ में होती हैं। इस संदर्भ में आपको जानकारी दी गई है कि आपकी जो सेट वन की परीक्षा है, जो बाकी कक्षाओं के लिए कक्षा नौवीं, कक्षा दसवीं और बारहवीं के लिए जुलाई माह में होगी, लेकिन कक्षा ग्यारहवीं के लिए सेट की परीक्षा अगस्त माह में आयोजित की जाएगी। पाठ्यक्रम के बारे में मैं पहले बता चुकी हूँ कि अगली वीडियो में हम पाठ्यक्रम की चर्चा करेंगे, तो तब तक इंतज़ार करते रहिए अगली वीडियो का। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।